नमस्कार, मैं ravish kumar. तो अब ऐसा होगा कि राहुल गांधी जो सवाल उठाएंगे उसका जवाब नहीं दिया जाएगा, उनसे माफी मांगी जाएगी मगर सदन में बोलने का मौका नहीं दिया जाएगा और भाषणों के आधार पर मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया जाएगा। विपक्ष से लड़ने का ये अच्छा तरीका मिल गया है। राम की राजनीति करने वाले राम की मर्यादा की राजनीति करना भूल गए लगते हैं। राम की मर्यादा का जिक्र इसलिए किया कि कोर्ट के बाहर राहुल के खिलाफ मुकदमा करने वाले पूर्णेश modi के समर्थक जय श्री राम के नारे लगाते सुने गए हैं, ऐसा दैनिक भास्कर ने लिखा है। क्या वाकई यह राम की मर्यादा के अनुकूल है? अगर है तो क्या यही पैमाना उन नेताओं पर लागू हो सकता है जिन्होंने कपड़ों के आधार पर करोड़ों की आबादी को निशाना बनाया था? अगर यही पैमाना उस नेता पर लागू कर दिया जाए जिसने एक कानून का विरोध करने वालों को गोली मारने के नारे लगवाए थे, अगर यही पैमाना उस नेता पर लागू कर दिया जाए जिसने एक मोहल्ले के लोगों को करंट लगाने की बात कही थी ईवीएम मशीन दबाकर, तो आज संसद ही नहीं सरकार भी खाली हो जाएगी। सूरत की जिला अदालत ने एक भाषण को लेकर राहुल गांधी को दो साल की सजा दी है। bjp इस फैसले का बढ़ चढ़कर स्वागत कर रही है। इसलिए राहुल गांधी के फैसले और इस पर आई प्रतिक्रिया पर आने से पहले उस भाषण की याद जरूरी है जिसमें केंद्रीय मंत्री पर गोली मारने के नारे लगवाने के आरोप लगे थे। एक समुदाय के प्रति लोगों को उकसाने का आरोप bjp के एक सांसद पर लगा था। सीपीएम नेता वृंदा करात की याचिका पर delhi हाई कोर्ट ने क्या कहा, इसे याद कर लेना जरूरी है, तभी राहुल गांधी के मामले में आगे बढ़ने की हम कोशिश करेंगे। आज bjp अदालत के इस फैसले को भूल जाना चाहेगी, लेकिन उस वक्त delhi हाई कोर्ट ने जो कहा आप bjp को याद दिला सकते हैं, क्योंकि दांव पर bjp नहीं है, दांव पर लोकतंत्र है। अगर आप भूल गए हों तो पहले आप इस हिस्से को सुनिए। 2019 के साल के आखिरी महीनों में शाहीन बाग में आंदोलन चल रहा था। bjp के नेता उस आंदोलन को तरह-तरह से निशाना बना रहे थे। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर और bjp के सांसद प्रवेश वर्मा के भाषणों की उस वक्त काफी आलोचना हुई कि न केवल भड़काऊ हैं बल्कि भीड़ को हिंसा के लिए उकसाते हैं। यह मामला delhi हाई कोर्ट में सुना गया। delhi हाई कोर्ट में बहस चली और इस मांग को खारिज कर दिया गया। उस समय की मीडिया रिपोर्ट उठाकर देखिए।
अदालत ने कहा कि अगर यह बात हंसकर कही गई है तो कोई अपराध नहीं बनता। कोर्ट की एक एक बात आज याद कीजिए। चुनावों के समय, ये दिल्ली हाई कोर्ट के जज का कहना है, चुनावों के समय जो भाषण दिए जाते हैं वो सामान्य समय से अलग होते हैं। कई बार माहौल बनाने के लिए कुछ कह दिया जाता है, मगर वैसी मंशा नहीं होती है। जस्टिस चंद्रधारी सिंह ने कहा कि अगर कोई बात मुस्कुरा के कह दी जाए तो कोई अपराध नहीं होता, लेकिन अगर कोई बात आक्रामक तरीके से कही जाए तो आपराधिक मामला बन भी सकता है। चुनावों के समय नेता नेताओं के बारे में बहुत कुछ कहते हैं, वह भी गलत है, लेकिन हम उनके एक्ट में यानी कार्रवाई में आपराधिक तत्वों को देखना चाहेंगे। अदालत ने कहा कि अगर ऐसा होने लग जाए तो चुनावों के दौरान सभी नेताओं के खिलाफ हजारों FIR दर्ज हो जाएगी। अदालत ने यह भी कहा कि चुनाव जीतने के इरादे से कुछ कहना और लोगों को भड़काना या उकसाना दोनों अलग-अलग बातें हैं। राहुल गांधी के खिलाफ जो फैसला आया है उसे आप दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले के साथ देखिए तो अदालती फैसलों की व्यापक समझ या समीक्षा कर पाएंगे। अनुराग ठाकुर और परवेश वर्मा के खिलाफ FIR नहीं हुई। अदालत ने उनके कथित रूप से भड़काऊ भाषणों पर कहा कि चुनाव जीतने के लिए कहना और सामान्य समय में उकसाने के लिए कहना दोनों में अंतर है। अब सवाल है कि क्या यही कसौटी राहुल गांधी के लिए लागू की जा सकती है या राहुल गांधी के लिए अलग कसौटी होगी? हम अदालत के फैसले की नहीं, इस फैसले पर आई bjp के नेताओं की प्रतिक्रिया की बात कर रहे हैं। दुनिया का इतिहास रहा है, जो हो रहा है वह हूबहू हो चुका है, कानून का सहारा लेकर। इसी तरह आवाजों को खामोश किया जा चुका है। आज उस नेता की हंसी रुक नहीं रही होगी जिन्होंने एक महिला के बारे में कहा था वे 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड हैं। 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड किस मर्यादा के अनुसार श्रेष्ठ भाषण है? अगर इसी बात पर दुनिया भर की तमाम गर्लफ्रेंड्स ने, प्रेमिकाओं ने मुकदमा दायर कर दिया होता तो दुनिया की अदालतों में प्रेमियों का सर हमेशा के लिए झुक गया होता। इस आधार पर अगर सिखों ने मुकदमा कर दिया होता कि उनका नाम जोड़कर लतीफे बनाए जाते हैं तो हंसने वाले सारे लोग आज 2 से लेकर 6 साल की सजा काट रहे होते। उदारता उनसे सीख लेनी चाहिए। राहुल गांधी को भाषा और भाषण की नसीहत देने वाले अपने ही नेताओं के वीडियो सुन लें तो किसी अदालत को सजा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
सूरत पश्चिम के bjp के विधायक और गुजरात के पूर्व पर्यटन मंत्री ने मुकदमा किया। 2019 में कर्नाटका के कोलार में राहुल गांधी भाषण दे रहे थे। मैं उनके ही शब्दों को दोहरा रहा हूं। राहुल ने कहा कि तीस हजार करोड़ आपकी जेब से निकालकर उसकी जेब में मेहुल चौकसी, ललित modi। अच्छा, एक छोटा सा सवाल, सब चोरों के नाम modi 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 कैसे हैं? नीरव modi, ललित modi, नरेंद्र modi. और अभी थोड़ा ढूंढेंगे तो और बहुत सारे modi निकलेंगे। Chief judicial magistrate H H Verma ने राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई है, पंद्रह हजार का जुर्माना लगाया है। सूरत जिला कोर्ट के chief judicial magistrate H H Verma ने आईपीसी की धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ के तहत उन्हें सजा दी है। साथ ही बेल देते हुए तीस दिनों के लिए सजा स्थगित भी कर दी ताकि वे उच्च न्यायालय में अपील कर सकें। दैनिक भास्कर में bjp विधायक पूर्णेश modi का बयान छपा है। उनका कहना था कि राहुल गांधी ने हमारे समाज को चोर कहा। चुनावी सभा में हमारे खिलाफ आरोप लगाए गए, जिससे हमारी और समाज की भावनाओं को ठेस पहुंची है। इसी के चलते हम इस मामले को कोर्ट में लेकर आए। राहुल गांधी के वकील ने दलील दी कि पूर्णेश modi को इस मामले में पीड़ित पक्ष के रूप में शिकायतकर्ता नहीं होना चाहिए था, क्योंकि राहुल गांधी के अधिकांश भाषणों में प्रधानमंत्री को निशाना बनाया गया था, ना कि पूर्णेश modi को। आप भी सोचिए, क्या यह इतना बड़ा बयान है कि किसी सांसद को दो साल के लिए जेल में डाल दिया जाए? अगर यही होता रहा तो हर भाषण के बाद मुकदमे होने लगेंगे। congress की विधवा प्रधानमंत्री ने किसे कहा था? क्या इससे अपने जीवन साथी को खो देने वाली औरतें अदालत चली गई थीं? क्या इसके लिए राजनाथ सिंह ने प्रधानमंत्री modi को कोई नसीहत दी थी जो आज उन्होंने राहुल गांधी के लिए कहा है? एएनआई न्यूज एजेंसी से राजनाथ सिंह ने कहा कि मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि राहुल गांधी जी को यह स्वीकार करना चाहिए कि शब्दों की चोट शस्त्रों की चोट से ज्यादा गहरी और पीड़ादायी होती है, और शब्द जब अनर्गल और झूठे हों तब तो चोट और गहरी और कष्टदायी हो जाती है, क्योंकि हमारी कानून व्यवस्था में अनर्गल बेतुके आरोप लगाने वालों पर सजा का सीधा प्रावधान है। और मुझे विश्वास है कि न्यायिक आदेश से सीख लेते हुए हम सभी को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि सार्वजनिक जीवन में शब्दों की मर्यादा किसी भी सूरत में टूटने ना पाए।
अगर राजनाथ सिंह की बात मान ली जाए तो मैं अभी आपको एक फहरिस्त देता हूं जहां की शब्दों की चोट राहुल गांधी के शब्दों से सौ गुना ज़्यादा है राजनाथ सिंह के हर कॉलीग द्वारा, जो उन्होंने अनदेखी की है, अनसुनी की है, जो उनको सुनाई भी नहीं देती, दिखती भी नहीं। आप भी उस फहरिस्त को जानते हैं, लिस्ट को जानते हैं। तो ये जो एक तरफा कमेंट है वो गलत है। राहुल गांधी अपने सभी कानूनी अधिकार का उपयोग करेंगे।
रक्षा मंत्री को बताना चाहिए कि इस आदेश से सबक लेने वाले हम सभी में कौन-कौन हैं।
क्या राहुल गांधी अकेले हैं या वे भी हैं जो गोली मारने के नारे लगवा रहे थे? क्या वे भी हैं जो congress की विधवा कह रहे थे और 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड का बयान दे रहे थे? क्या वो हैं? क्या इन बातों की आलोचना राजनीतिक स्तर पर होगी या अदालतों में मुकदमों के द्वारा? सवाल आपके सामने ये है।
शाह और शहंशाह को एक ऐसा हिंदुस्तान चाहिए जिसमें विपक्ष चुपचाप कोने में पड़ा रहे, जिसमें मीडिया इनकी धुन पर नाचता रहे, जिसमें संस्थाएँ इनके इशारे पर खड़ी हों, इनके इशारे पर बैठ जाएँ। लेकिन राहुल गांधी इनसे इनका ये ख्वाब पूरा नहीं होने दे रहा। राहुल गांधी सवाल पूछ रहा, राहुल गांधी कठिन सवाल पूछ रहा। राहुल गांधी के सवालों का जवाब न शाह के पास है, न शहंशाह के पास है, न उनके किसी और वजीर के पास है। इसलिए सुबह से शाम तक षड्यंत्र रचते हैं कि कैसे राहुल गांधी की आवाज बंद की जाए, कैसे उसे चुप कराया जाए। राहुल गांधी चुप नहीं होने वाला, राहुल गांधी सवाल उठाता रहेगा।
पूरा तंत्र, पूरी सरकार, सारे संसाधन, चरण चुंबक मीडिया, सरकार की सारी एजेंसियाँ और खुद प्रधानमंत्री modi एक अकेले आदमी को चुप कराने में क्यों जुटे हैं? और अगर आपको लगता है कि जिसको चुप कराने की आप कोशिश कर रहे हैं वो चुप हो जाएँगे तो आप मुगालते में हैं। जिसको चुप कराने की आप कोशिश कर रहे हैं उनका नाम राहुल गांधी है और गांधी डरते नहीं है। वो सत्य की लड़ाई पूरी शिद्दत से और ताकत से लड़ेंगे। आप क्यों डरे हुए हैं ये मैं समझती हूँ, क्योंकि राहुल गांधी ने आप एक झटके में आपका पूरा मुखौटा बेनकाब कर दिया है। राहुल गांधी जी आपसे अडानी पर सवाल पूछते हैं। वो पूछते हैं कि अडानी के ऊपर बेनामी संपत्ति इस देश में लाने का आरोप है, आप जाँच क्यों नहीं कर रहे? वो पूछते हैं शेल कंपनीज का आक्षेप है, आप जाँच क्यों नहीं कर रहे? वो पूछते हैं कि एसबीआई और एलआईसी ने अडानी में पैसा क्यों लगाया? वो पूछते हैं कि आपकी विदेश नीति अडानी को कॉन्ट्रैक्ट दिलाने में क्यों लगी हुई थी? वो पूछते हैं कि अडानी को 609 नंबर से दूसरे नंबर तक ले जाने में आपकी भूमिका थी, तो ये रिश्ता क्या है और ये क्या कहलाता है? इन सवालों का जवाब नहीं है आपके पास। संसद से आप भाग रहे हैं, संसद की कार्रवाई आप स्थगित कर रहे हैं, माइक को आप ऑफ कर रहे हैं, संसद को म्यूट करने का कुत्सित प्रयास आप कर रहे हैं। राहुल गांधी के खिलाफ आप कितनी भी ट्रोल आर्मी छोड़ दीजिए, वो राहुल गांधी हैं और वो सत्य की लड़ाई और पुरजोर तरीके से और मजबूती से लड़ेंगे। दिक्कत क्या है आपको कि उन्होंने नीरव modi को और ललित modi को और मेहुल चौकसी को चोर बुला दिया? वही मेहुल चौकसी और नीरव modi जो चौदह चौदह हजार करोड़ रुपए का गबन करके आपकी आँखों में धूल झोंक कर भाग गए और आप हाथ मलते रहे और आप लोगों को भ्रमित करते हैं कि हम उनको लेकर आएँगे। नौ साल से सत्ता में आप हैं, झुंझुना आप बजा रहे हैं और सजा राहुल गांधी को होगी।
लेकिन आपने सुना है ना सत्य के परेशान और पराजित होने की बात। आप और परेशान करिए राहुल गांधी को, आप अपना पूरा तंत्र और छोड़िए उनके पीछे, क्योंकि इस देश को भी तो दिखना चाहिए कि तानाशाह किस कदर बौखलाया और घबराया हुआ है।
अदालत की सजा अपनी जगह है, उससे कहीं ज्यादा कष्टदायी है फैसले को लेकर आई राजनीतिक प्रतिक्रिया, bjp नेताओं के बयान। रविशंकर प्रसाद ने राहुल गांधी के लिए जो जो कहा है, क्या उन्हें नहीं मालूम कि उनकी ही बहुत सी बातें, रविशंकर प्रसाद की बहुत सी बातें प्रधानमंत्री modi और bjp के अन्य सांसदों पर भी लागू की जा सकती हैं?
कि उन्होंने 2019 के चुनाव की रैली में कर्नाटका में कहा था, कर्नाटका में, how come all the thieves have Modi as the common surname? सारे चोरों का सरनेम modi क्यों होता है? इसका मतलब क्या है? मतलब सरनेम नहीं, कहीं कि modi जाति होती है, modi लोग स्पोर्ट्समैन होते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, बड़े-बड़े डॉक्टर्स होते हैं, प्रोफेशनल्स होते हैं, बिजनेसमैन होते हैं, और आपने ये कह दिया तो आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी क्या? क्यों नहीं होनी चाहिए? अगर आप एक पूरे सरनेम को इस तरह से इंसल्ट करेंगे कि जिसका सरनेम modi हुआ वो चोर होता है, तो, तो बिल्कुल डिफेमेटरी है ना। और बाकायदे सुनवाई हुई, उनको अपना पक्ष रखने का अवसर मिला, उनके वकीलों ने बहस की, प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस आए, जो कानून की प्रक्रिया है उसके अनुसार यह निर्णय हुआ। जहाँ तक मेरी जानकारी है, बिहार भाजपा के नेता सुशील modi ने भी पटना में एक केस कर रखा है और वहाँ भी राहुल गांधी बेल पर हैं।
मदर ऑफ डेमोक्रेसी की सबसे बड़ी पार्टी के नेता का यह आधिकारिक बयान है। न जाने कितने लोगों को इस देश में फर्जी मुकदमों में फंसा दिया जाता है। पत्रकारों से लेकर सामाजिक कार्यकर्ताओं के साथ क्या हुआ ये आप जानते हैं। क्या रविशंकर प्रसाद ने कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि कानून का गलत इस्तेमाल नहीं होना चाहिए? उत्तर प्रदेश में एक डॉक्टर के खिलाफ अवैध रूप से राष्ट्रीय सुरक्षा कानून एनएसए लगाया गया। क्या रविशंकर प्रसाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि कानून का गलत इस्तेमाल नहीं होना चाहिए? सवाल यह है कि क्या आप देख पा रहे हैं कि कानून का गलत इस्तेमाल भी ठीक और कानून का सही इस्तेमाल भी ठीक, मगर दोनों ही इस्तेमाल केवल सवाल करने वालों और विपक्ष के नेताओं के खिलाफ हो तो दोनों ही ठीक। क्या यह ठीक हो रहा है? मानहानि के मुकदमे का इस्तेमाल कर पत्रकारों को डराया जाता रहा है, लेकिन अब इसके इस्तेमाल से विपक्ष को भी खत्म किया जा रहा है।
इसी के साथ कानून मंत्री किरेन रिजिजू का भी बयान देखना चाहिए। उनकी आरंभिक प्रतिक्रिया मैं बताने जा रहा हूं। रिपोर्टरों से बात करते हुए केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा कि मैं कुछ भी कहने से पहले ऑर्डर की कॉपी देखूंगा। राहुल गांधी जो कुछ भी बोलते हैं वो हमेशा congress पार्टी और पूरे देश पर गलत असर डालता है। congress के कुछ सांसदों ने मुझसे कहा है कि राहुल के रवैये से congress को ही नुकसान हो रहा है। यह फैसला एक बयान को लेकर आया है। एक बयान आपको अपराधी की श्रेणी में खड़ा कर सकता है। अगर आप संसद सदस्य हैं तो सदस्यता आपको गंवानी पड़ सकती है। अगर कानून इस तरह से लागू होने लग जाए तो एक कानून एक दिन इसलिए बनाना होगा कि कुछ नेताओं को छोड़ दिया जाए, क्योंकि सारे नेताओं के जेल में जाने से राजनीति खाली हो गई है। राहुल गांधी ने इस फैसले के बाद ट्विटर पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। congress नेताओं के ट्विटर हैंडल पर डरो मत के पोस्टर जारी किए गए हैं और सबने अपनी प्रोफाइल में डरो मत के पोस्टर लगा लिए हैं। राहुल गांधी ने महात्मा गांधी के कथन को ट्वीट किया कि मेरा धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित है। सत्य मेरा भगवान है, अहिंसा उसे पाने का साधन। कुछ देर बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया और लिखा कि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को शहीद दिवस पर सादर नमन। सच और हिम्मत का दामन थाम, देश के लिए बेखौफ लड़ते जाना भारत मां के इन्हीं वीर सपूतों से सीखा है।
Many people might be scared of the bjp, of Narendra Modi, of the RSS, of the police.
इनकलाब जिंदाबाद। congress के आधिकारिक हैंडल से ट्वीट किया गया है कि गांधी डरते नहीं।
I'm not scared of them. And it does not matter to me how much I am attacked, how many times the police is sent to my house, how many cases I have on me, it does not matter.
congress party के Twitter account से राहुल का एक बयान भी ट्वीट किया है। यह video पुराना है और ट्विटर पर लिखा है, मैं सत्य में विश्वास करता हूं, मैं सत्य के लिए लड़ता हूं, मैं bjp RSS से नहीं डरता और यही बात उन्हें परेशान करती है।
I stand for the truth. That is the way I am.
congress के मीडिया प्रमुख जयराम रमेश ने ट्वीट किया है कि यह न्यू इंडिया है, अन्याय के खिलाफ आवाज उठाओगे तो ईडी, सीबीआई, police, FIR सबसे लाद दिए जाओगे। राहुल गांधी जी को भी सच बोलने की, तानाशाह के खिलाफ आवाज बुलंद करने की सजा मिल रही है। देश का कानून राहुल गांधी जी को अपील का अवसर देता है, वह इस अधिकार का प्रयोग करेंगे, हम डरने वाले नहीं हैं। जिला कोर्ट में राहुल गांधी ने कहा कि वह भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते रहते हैं, लेकिन जानबूझकर ऐसा कुछ नहीं कहा। उन्होंने जो बात कही उससे किसी को हानि नहीं हुई है, तो कम से कम सजा दी जाए। राहुल के वकील ने कहा कि इस पूरी घटना में कोई घायल नहीं हुआ, इससे किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है, इसलिए हम किसी प्रकार की दया की याचना नहीं करते हैं। राहुल ने कहा कि वे इस देश के लोगों से प्यार करते हैं, किसी जाति का अपमान करने की कोई मंशा नहीं थी। जज ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की चेतावनी के बाद भी लगता है कि अभियुक्त के व्यवहार में कोई बदलाव नहीं आया है। अभियुक्त सांसद हैं और उनके भाषण का नागरिकों पर व्यापक असर होता है। सोचिए, कपड़े से पहचानने वाले करंट लगाने वाले, गोली मारने वाले भाषणों का नागरिकों पर कितना असर पड़ता होगा? congress की विधवा बोलकर क्या भारत की महिलाओं का सम्मान बढ़ाया गया था? राहुल गांधी के वकील कीर्ति ने कहा कि हम फैसले का को ऊंची अदालत में चुनौती देंगे, क्योंकि modi नाम से तो कोई समुदाय नहीं है, यहां तक कि शिकायतकर्ता भी modi नहीं है, ये कहा है उन्होंने। उनका सरनेम बूट वाला है शायद, जो बाद में बदलकर modi कर दिया गया। लेकिन इंडियन एक्सप्रेस में पूर्णेश modi का बयान छपा है कि वे मोदवणिक घांची समुदाय से आते हैं जिसका सरनेम modi होता है। राहुल के बयान से उनकी भावना आहत हुई है। अगर इस सजा पर ऊंची अदालत रोक नहीं लगाती है तब राहुल की सदस्यता जा भी सकती है। वे लोकसभा के सांसद नहीं रहेंगे। उन्हें अपील के लिए तीन महीने का वक्त मिलेगा, ऐसा लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के सेक्शन आठ तीन में लिखा है।
नंबर एक, मानहानि के विषय में एक सिद्धांत कानून का मूल सिद्धांत है और वो ये है कि आपको किसी स्पष्ट व्यक्ति या स्पष्ट चीज़ के विषय में मानहानि करनी चाहिए, आरोपित रूप से कम से कम। आप मानहानि एक मोटे-मोटे बड़े-बड़े मुद्दे के विषय में नहीं कर सकते। एक ऐसे विषय के बारे में जिसमें स्पष्टता नहीं है, एक व्यक्ति विशेष के विरुद्ध आक्षेप नहीं है, और अगर वो आरोप वेग हैं, ज़्यादा ब्रॉड हैं, बहुत बड़े एक हिस्से को, जनसंख्या को लेते हैं अपने आरोपों में, तो उसको मानहानि नहीं कह सकते। नंबर दो, उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण, जिस वाक्य के विषय में चुनौती दी गई है कानून द्वारा, उस वाक्य में के विषय में किसी भी उन व्यक्तियों ने कोई भी कंप्लेंट फाइल नहीं की है जिनके संबंध में वो वाक्य कहा गया है। जो भी नाम लिए गए हैं, जो भी चीज़ें कही गई हैं, उनमें से कोई व्यक्ति ने कोई कंप्लेंट फाइल नहीं की। ये भी मानहानि के कानून का एक बहुत अभिन्न अंग है कि जिसकी मानहानि हुई है उसको ही कंप्लेंट फाइल करनी होती है और उसको बताना होता है कि किस प्रकार अमुक व्यक्ति के कहने से इस व्यक्ति की मानहानि हुई। ये कंप्लेंट उनमें से किसी व्यक्ति द्वारा नहीं है। नंबर तीन, जब फौजदारी मुकदमा करते हैं, जो कि किया गया इस केस में, तो एक गलत नीति, द्वेष की भावना सिद्ध करना अति आवश्यक है। कोलार की अगर आप पूरी speech देखेंगे तो वो जनहित के बारे में है, राजनीति के बारे में है, कीमतों की बढ़ोतरी के बारे में है, बेरोजगारी के बारे में है। उसके दौरान अगर ये वाक्य जिसको आज आपत्तिजनक माना गया है, जिसको भी चुनौती दी जाएगी ऊपरी अदालतों में, तो भी ये नहीं कह सकता कोई भी कि द्वेष की भावना से, बदमिजाजी से, जानबूझकर, जिसको मैलाफिडे इंटेंट कहते हैं, मैलिस कहते हैं कानून में, ये एक अनिवार्य अंग है इस आरोप का। और जब तक ये साबित नहीं होता पूरे संदर्भ से, तब तक आप नहीं कह सकते कि ये ऑफेंस बना है। ये पूरी तरह से इस केस में साबित नहीं हो सकता है क्योंकि वाक्य संदर्भ एकदम अलग था। चौथा, और ये चीज़ें अभी जैसा मैंने कहा इसके डिटेल्स चेक करने हैं, लेकिन जो अभी उनको अभी तक तथ्य मिले हैं उसके अनुसार ये मामला काफ़ी अरसे तक एक मैजिस्ट्रेट मिस्टर एक्स के सामने था। जब वो वहाँ था तो याचक ने, कंप्लेनेंट ने बड़े कोर्ट में, हाई कोर्ट में जाकर इस पूरे प्रक्रिया का स्टे ले लिया, रुकवा दिया उसको काफ़ी अरसे तक, कई महीनों तक। जब उस व्यक्ति का स्थानांतरण हुआ या वो उस ओहदे से हट गए तो ये याचिका जो ऊपरी अदालत में डाली गई थी उसको विड्रॉ कर लिया गया और ये वापस नीचे आ गई एक भिन्न मैजिस्ट्रेट के सामने, जहां अभी आ, आपको निर्णय अब आया है। तो इसकी तारीखें, इस प्रक्रिया को भी हम गौर से देखेंगे कि एक ठीक प्रकार से ये न्यायिक प्रक्रिया हुई है कि नहीं।
विपक्ष की तरफ से सबसे पहले aam aadmi party के नेता अरविंद kejriwal ने ट्वीट किया और कहा कि अदालत का सम्मान करते हैं मगर इस निर्णय से असहमत हैं। kejriwal ने लिखा कि गैर bjp नेताओं और पार्टियों पर मुकदमे करके उन्हें खत्म करने की साजिश हो रही है। हमारे congress से मतभेद हैं मगर राहुल गांधी जी को इस तरह मानहानि मुकदमे में फंसाना ठीक नहीं। जनता और विपक्ष का काम है सवाल पूछना। हम अदालत का सम्मान करते हैं पर इस निर्णय से असहमत हैं। अदालत ही अनुमति देती है कि उसके फैसलों की समीक्षा की जाए, आलोचना भी हो सकती है और असहमति भी जाहिर की जा सकती है, बशर्ते आप फैसले के पीछे मंशा की बात ना करें, तब गलत होगा और सजा मिलेगी। असहमति होती है तभी आप ऊंची अदालत में अपील करते हैं। सूरत कोर्ट ने भी ऊंची अदालत में अपील के लिए राहुल गांधी की सजा को 30 दिनों के लिए स्थगित किया है, लेकिन bjp के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला उन्होंने kejriwal के ट्वीट पर कहा है कि aam aadmi party का हाथ congress के साथ, आज पर्दा हट गया। शहजाद पूनावाला ने कहा कि इससे साफ होता है कि वे अदालत के फैसलों में यकीन नहीं रखते। शहजाद पूनावाला को गृहमंत्री अमित शाह का यह बयान याद रखना चाहिए। अमित शाह ने केरल के सबरीमाला मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कहा कि अदालत को वही फैसले सुनाने चाहिए जिनका पालन हो सके। उस समय तमाम अखबारों में ये बयान छपा था, आप देख सकते हैं। क्या अमित शाह ने अदालत को चुनौती नहीं दी, या आलोचना थी या नसीहत थी? अमित शाह ने क्यों नहीं कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला लागू होगा मगर हम सहमत नहीं हैं? उसकी जगह क्या उन्होंने ये नहीं कह दिया कि अदालत को वही फैसले सुनाने चाहिए जिनका पालन हो सके? क्या वे सुप्रीम कोर्ट को फैसला लिखने की शर्तें नहीं बता रहे थे, जैसा कि मीडिया रिपोर्ट में उनके बयान के बारे में छपा है? क्या राहुल गांधी का बयान इतना गंभीर है कि एक समुदाय वाकई अपमानित हो गया? लगातार एक समुदाय के खिलाफ, करोड़ों लोगों के समुदाय के खिलाफ धर्म संसद जुटाकर गालियां दी जाती हैं, तब तो प्रधानमंत्री चुप्पी साध लेते हैं। प्रधानमंत्री क्या इस मुद्दे पर बोलेंगे? अदानी समूह पर बोलेंगे? उनका इंतजार है। वे मदर ऑफ डेमोक्रेसी जुमले का इस्तेमाल करते हैं। क्या वे जुमले के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं? क्या वे बताएंगे कि मदर ऑफ डेमोक्रेसी ऐसे चल रही है? राहुल गांधी के भाषण को जिस कसौटी पर कसा जा रहा है, क्या प्रधानमंत्री के भाषण को उसी कसौटी पर कसा जा सकता है? तब क्या होगा? क्या प्रधानमंत्री इस पर कुछ कहेंगे? और अब रविशंकर प्रसाद के आधिकारिक बयान के बाद, bjp नेताओं के कई नेताओं के बयान के बाद प्रधानमंत्री के बयान के इंतजार का क्या मतलब रह जाता है? अलग-अलग bjp के नेता इस फैसले का स्वागत कर रहे हैं, खुशी जता रहे हैं।
एनडीए गवर्नमेंट से मुकाबला करने में राहुल गांधी सक्षम है। आप देखिए, अकेला मुकाबला करता आ रहा वो। लंबी यात्रा निकाली उन्होंने, पूरे देश को उद्वेलित कर दिया कि महंगाई, बेरोजगारी, हिंसा और अमीर गरीब की खाई बढ़ती जा रही है। चारों मुद्दे बहुत महत्वपूर्ण हैं। उस पर तो ध्यान जाता नहीं है modi जी का, अमित शाह जी का और एनडीए गवर्नमेंट का, और ध्यान जाता है इनका बदला लेने का।
congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि हम अदानी मामले में जेपीसी की मांग कर रहे हैं। राजनीतिक दिवालियापन की शिकार modi सरकार ईडी पुलिस भेजती है, राजनीतिक भाषणों पर केस थोपती है, हम हायर कोर्ट में अपील करेंगे। आज फैसले की खबर आते ही जगह-जगह congress के कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन भी किया। कोलकाता से लेकर महाराष्ट्र में कई जगहों पर प्रदर्शन हुए। इन प्रदर्शनों में राहुल के लिए पोस्टर बनाया गया जिस पर लिखा था फियरलेस वॉरियर और निडर योद्धा। गौतम भाटिया वकील हैं। ऑफेंड, शॉक और disturb, free speech under the Indian constitution और The transformative constitution, a radical biography in nine acts जैसी किताबें उन्होंने लिखी हैं। उन्होंने ट्वीट किया है कि जब कानून के छात्र को मानहानि के बारे में पढ़ाया जाता है तब एक उदाहरण दिया जाता है। अगर कोई कहता है कि सभी वकील चोर हैं तो इस बात पर कोई वकील मुकदमा नहीं कर सकता जब तक कि वह साबित ना कर दे कि उसे निशाना बनाया गया था। हैरानी की बात है कि इस बुनियादी बात को अनदेखा किया गया लगता है। ये गौतम भाटिया ने अपने ट्वीट में कहा है।
अगर कोई व्यक्ति कहे कि दुनिया के सारे वकील चोर हैं और एक वकील होते हुए मैं उसके खिलाफ मुकदमा करूँ कि मेरी मानहानि हुई है क्योंकि मैं भी एक वकील हूँ, तो ये मुकदमा खारिज कर दिया जाएगा, क्योंकि मानहानि का एक मूल ये है कि व्यक्ति ये दिखा पाए कि उसे चोट पहुँची है। तो ऐसे बहुत बड़े संगठन जैसे हैं, मानो दुनिया के सारे वकील या दुनिया के सारे लोग जिनका नाम भाटिया हो या modi हो, तो ऐसे संगठनों के खिलाफ मानहानि नहीं हो सकती। और इस संगठन का भाग होकर मैं ये नहीं कह सकता कि क्योंकि मैं इस संगठन में हूँ कि मेरा नाम भाटिया है या मेरा नाम modi है या मैं वकील हूँ तो इसलिए मेरी मानहानि हुई है। वो मेरे खिलाफ कुछ कहना चाहिए।
तो इस फैसले की कई स्तर पर समीक्षा होनी है, जिसका इशारा गौतम भाटिया अपने बयान में भी कर रहे हैं। एक बार सुप्रीम कोर्ट में मानहानि कानून की धारा 499 और 500 को चुनौती दी गई। मामला था कि 2014 में डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने दिवंगत जयललिता के खिलाफ भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। इसके जवाब में तमिलनाडु सरकार ने उनके खिलाफ मानहानि का मुकदमा कर दिया। तब डॉक्टर स्वामी और अन्य नेताओं ने इस कानून की संवैधानिकता को चुनौती दी। आईपीसी 499 और 500 जिनके तहत राहुल गांधी को सजा सुनाई गई है। तब सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस दीपक मिश्रा और पीसी पंत की, जस्टिस पीसी पंत की बेंच ने इस कानून को संवैधानिक बताया था। राहुल को इसी धारा के तहत सजा दी गई है। यह आज की खबर है, बार एंड बेंच से हमने ली है। अभिमन्यु हजारिका की रिपोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसले में कहा है कि अगर बिना जरूरत के किसी को जेल भेज रहे हैं तो मजिस्ट्रेट को न्यायिक अकादमी में ट्रेनिंग के लिए भेज देना चाहिए ताकि वे अपनी जानकारियों में और इजाफा कर सकें। कोर्ट ने कहा कि मजिस्ट्रेट को अनावश्यक ही लोगों को जेल नहीं भेजना चाहिए। Justice Sanjay Kishan Kaul, justice A Amanullah, justice Arvind Kumar की बेंच ने यह टिप्पणी की है। बेंच ने कहा है कि ऐसे मजिस्ट्रेट जो लोगों को बिना जरूरत के जेल भेजते हैं उनसे न्यायिक काम छीन लेना चाहिए और ट्रेनिंग के लिए भेज देना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह हाईकोर्ट की ड्यूटी बनती है कि अधीनस्थ न्यायपालिका कानून का पालन करे। मजिस्ट्रेट के कोर्ट पर सुप्रीम कोर्ट की यह टिप्पणी सामान्य नहीं है। अनावश्यक जेल भेजने पर कोर्ट को कहना पड़ा इसका मतलब है कि कुछ ठीक नहीं है, बहुत कुछ ठीक नहीं है। तभी तो सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कहा कि ऐसे जुडिशियल मजिस्ट्रेट को ट्रेनिंग के लिए भेज देना चाहिए। कोर्ट ने कहा कि ऐसे आदेश यूपी की अदालतों में लगातार दिए जा रहे हैं, बहुत दिए जा रहे हैं। कोर्ट ने बताया कि हाथरस, गाजियाबाद और लखनऊ की निचली अदालतों में इस तरह के आदेश जारी हो रहे हैं। कानून को नजरअंदाज कर ऐसे आदेश जारी किए जा रहे हैं। यह हालत हो गई है इस देश की। तो आज आपके सामने तीन उदाहरण हैं। एक, यूपी की निचली अदालतों पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी। दूसरा, मंत्री अनुराग ठाकुर और bjp के सांसद प्रवेश वर्मा के मामले में delhi हाई कोर्ट का बयान, टिप्पणी कि चुनावी भाषण और सामान्य भाषण में फर्क किया जाना चाहिए। तीसरा, सूरत जिला कोर्ट का फैसला जिसमें राहुल गांधी को दो साल के लिए सजा हुई है एक भाषण के लिए। उम्मीद है आप इस वीडियो को कई बार देखेंगे और ध्यान से सोचेंगे। पता चला कि गौतम अदाणी पर आरोप लगाने के आरोप में एक दिन लाखों लोग जेल में डाल दिए गए हैं। नमस्कार, मैं ravish kumar.